नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि ब्रिटेन में गिरफ्तार किए गए हैं खालिस्तानी आतंकी गुरचरण सिंह। उसी गुरचरण सिंह ने कुछ ऐसा खुलासा कर दिया है जो आपको सवाल पूछने पर मजबूर कर देगा। दरअसल गुरचरण सिंह ने कबूलनामा जो है सामने रखा है, जहां पर उन्होंने कहा है कि पंजाब चुनाव में आम आदमी पार्टी को हाँ हमने फंड दिया, खालिस्तानियों का समर्थन आम आदमी पार्टी को है, ऐसा पहले आरोप लगाया जाता था, लेकिन आज एक खालिस्तानी आतंकी गुरचरण सिंह कहता है कि हाँ हमने पंजाब चुनाव में आम आदमी पार्टी को फंड दिया है। और ये अगर आपको बता दें कि पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार है, तो अब आप समझिए कि पंजाब में सत्ता में आने के लिए किन समझौतों पर बात हुई है और किन समझौतों के साथ सरकार बनाई गई है, क्योंकि ये खालिस्तानी आतंकी चाहते हैं कि पंजाब पंजाब नहीं बल्कि पंजाब को भारत से अलग कर दिया जाए और इसे Khalistan बनाया जाए। और उसी खालिस्तानी आतंकी गुरचरण सिंह का कबूलनामा है कि हमने पंजाब चुनाव में आम आदमी पार्टी को फंड दिया था। और आप देखिए कि इस फंड के बाद आम आदमी पार्टी की सरकार भी पंजाब में बन चुकी है। सिर्फ यही नहीं, गुरचरण सिंह की गिरफ्तारी के पीछे का कारण क्या है ये भी इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। तो आपको बता दें कि खालिस्तानी आतंकवादी और दल खालसा के सदस्य गुरचरण सिंह को ब्रिटेन में गुजरातियों के खिलाफ घृणा अपराध यानी हेट क्राइम के आरोप में गिरफ्तार किया गया था, जो उन्होंने 22 मार्च 2023 को किया था। हालांकि बाद में उन्हें निजी मुच, जो है मुचलके पर रिहा कर दिया गया। विशेष रूप से गिरफ्तारी से पहले गुरचरण सिंह को पहली बार 2 अक्टूबर को लंदन में भारतीय उच्चायोग के बाहर में यूके पुलिस ने हिरासत में लिया था, जहां वह कुछ अन्य खालिस्तानी समर्थक आतंकवादियों के साथ भारत विरोधी विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। इन विरोध प्रदर्शन के दौरान गुरचरण सिंह ने भारतीय ध्वज यानी हमारे तिरंगे पर गौमूत्र भी डाला था। गुरचरण सिंह की गिरफ्तारी ब्रिटेन में गुजरातियों के खिलाफ घृणा अपराध में हुई थी। 22 मार्च 2023 को सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आया, जिसमें भारत में खालिस्तानी समर्थक अमृतपाल सिंह पर कार्रवाई को लेकर भारत सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन के दौरान गुरचरण सिंह को लंदन में एक गुजराती शख्स को गाली देते देखा गया। वायरल वीडियो में एक गुजराती व्यक्ति प्रदर्शन कर रहे खालिस्तानियों से बातचीत करने की कोशिश कर रहा, तभी गुरचरण सिंह उत्तेजित हो गए और उन पर चिल्लाने लगे। गुरचरण सिंह ने कहा कि तुम गुजरातियों को ध्यान से सुनने की जरूरत है, भाग जाओ नहीं तो थप्पड़ मार दूंगा। अगर तुमको लंगर खाना है तो चुपचाप खाओ और चले जाओ। तुम्हारे गौमूत्र पीने वाले समाज ने बहुत तमाशा मचाया है। हर गुजराती को बताओ, यदि युद्ध शुरू हुआ तो इस बार हम गुजरात में लड़ेंगे, हम तुम्हारे घर के अंदर लड़ेंगे। अब जाओ और गौमूत्र पियो। बाद में उन्होंने गुजराती व्यक्ति को चुनौती दी कि वह जो भी कर सकता है कर ले।
इस अपराध के लिए गुरचरण सिंह को 2 अक्टूबर को दोपहर में लंदन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। इसके बाद रात करीब 8 बजे उन्हें निजी मुचलके पर जमानत पर रिहा कर दिया गया। गुरचरण सिंह ने तिरंगा पर भी गौमूत्र डाला था। बता दें आपको 2 अक्टूबर को Khalistan समर्थक संगठन दल खालसा के गुरुचरण सिंह ने, जो आपको बता दें कि लंदन में भारतीय उच्चायोग के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान उन्होंने भारतीय ध्वज पर गौमूत्र डाला और अपने हिंदू जड़ों के कारण पीएम Rishi Sunak से इसे पीने के लिए कहा। इस घटना का एक वीडियो इंटरनेट पर वायरल हो गया। जैसे ही भी विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ, गुरचरण सिंह को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। बाद में उन्हें एक गुजराती हिंदू व्यक्ति के खिलाफ घृणा अपराध के लिए गिरफ्तार कर लिया गया और फिर बाद में जमानत पर रिहा कर दिया गया। इन विरोध प्रदर्शनों में खालिस्तानी आतंकी परमजीत सिंह पम्मा भी मौजूद था। विरोध प्रदर्शन में एक अन्य खालिस्तानी आतंकी परमजीत सिंह पम्मा भी मौजूद था, जिसे वर्तमान में राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए द्वारा मोस्ट वांटेड आतंकवादियों में से एक के रूप में सूचीबद्ध किया गया। कथित तौर पर Khalistan टाइगर्स फोर्स केटीएफ से जुड़े पम्मा ने इस घटना को Canada में हरजीत सिंह निज्जर की हत्या के जवाब में भारत को चुनौती देने और धमकियां जारी करने के अवसर के रूप में इस्तेमाल किया। बता दें कि यह प्रदर्शन उस घटना के फौरन बाद हुआ जहां खालिस्तानी आतंकवादियों ने ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त विक्रम दोरईस्वामी को स्कॉटलैंड के ग्लासगो में एक गुरुद्वारे में प्रवेश करने से रोक दिया था। भारत ने तुरंत इस घटना की सूचना ब्रिटिश सरकार को दी और उनसे जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने को कहा। गुरचरण सिंह ने खुद भी कबूल किया था कि खालिस्तानी आतंकवादियों ने पंजाब चुनाव में आम आदमी पार्टी को फंड दिया था। बता दें कि 2018 में रिपब्लिक टीवी द्वारा यूनाइटेड किंगडम में की गई गुप्त जांच में भारत तोड़ो आंदोलन में शामिल खालिस्तानी समूह की गतिविधियों के बारे में कई अहम खुलासे हुए थे। जांच के सबसे उल्लेखनीय निष्कर्षों में से एक पूर्व प्रतिबंधित दल खालसा के सदस्य गुरचरण सिंह का कहना था कि उनके समूह ने 2017 में पंजाब चुनावों के दौरान आम आदमी पार्टी के लिए सक्रिय रूप से प्रचार किया था और यहाँ तक कि वित्तीय सहायता भी जो है प्रदान की थी। और ये बात का खुलासा बताता है कि किस तरीके से आम आदमी पार्टी के लिए सारी चीजें देखने के लिए मिल रही है। जब गुरचरण सिंह ने पूछा गया कि क्या इस समूहों ने ये आम आदमी पार्टी को फंडिंग मुहैया कराई थी, तो उन्होंने जवाब दिया कि आम आदमी पार्टी सिर्फ एक उपकरण थी, यह एक अर्थहीन उपकरण था, यह एक अप्रासंगिक पार्टी है। आम आदमी पार्टी पंजाब में एक दृश्य द्वारा लाई गई अप्रासंगिक पार्टी है। हमने राजनीतिक व्यवस्था और चुनावी मशीनों को बेनकाब करने के लिए आपको एक उपकरण के रूप में इस्तेमाल किया। पंजाब में आपको 90 सीटें मिली।
हमने उन्हें यह उजागर करने के लिए आपको एक उपकरण के रूप में इस्तेमाल किया कि राज्य में चुनावी प्रणाली कितनी कपटपूर्ण है। जब उनसे पार्टी के लिए फंडिंग और प्रचार में उनकी सीधी भागीदारी के बारे में सवाल किए गए तो गुरचरण सिंह ने कहा, मैं इससे इनकार नहीं कर रहा हूं, हमने उन्हें उपकरण के रूप में उपयोग किया, मैं इसे इनकार नहीं कर रहा हूं, पूरा सिस्टम ही धोखा है। आम आदमी पार्टी कुछ नहीं है, यह एक जहाज है, इसका कोई मतलब नहीं है। बात यह थी कि क्या आप जानते हैं कि यह क्या था? मुकाबला करने के लिए, पंजाब में राजनीतिक ताकतों को परेशान करने के लिए, और देखो ये कैसे होता है। तो आप देखिए कि खुली तौर पर चुनौती है, खुली तौर पर चीज़ें एक्सेप्ट कर रही हैं, कह रही हैं कि मैं इसे अलग दरकिनार नहीं कर सकता हूँ, ये चीज़ें है तो है। अब देखिए पंजाब में Congress की सरकार थी, उसके बाद कहा जा रहा था कि आपसी फूट है, मतभेद है, इस वजह से Congress की सरकार जो है हटा दी गई। लेकिन अब जो है अब धीरे धीरे असलियत सामने आ रही है कि आपसी फूट Congress की सरकार को हटाने के पीछे का कारण नहीं थी, बल्कि कारण कुछ और था। कारण आम आदमी पार्टी को मिल रहा खालिस्तानी समर्थन था, कारण आम आदमी पार्टी को बाहर से मिल रहा सपोर्ट था, कारण आम आदमी पार्टी को जो ये आप कह सकते हैं फ्रीडम मिल रही थी वो था। और इन्हीं कारणों के वजह से आम आदमी पार्टी अगर आप देखेंगे पंजाब में सत्ता में आई। और ये हम ये नहीं कह रहे हैं, ये खुद एक खालिस्तानी आतंकवादी कह रहा है जिसे गिरफ्तार किया गया है गुजरातियों के खिलाफ हेट फैलाने के लिए। वही आतंकवादी चीख चीख के कह रहा है कि कैसे जो है उसने ये सारे काम को अंजाम दिया है, फंडिंग की है, और साथ ही साथ Rishi Sunak के लिए भी बोला। Rishi Sunak ने पहले ही क्लियर कर दिया था कि ऐसी चीज़ों पर वो कड़ा एक्शन लेंगे। अब देखना होगा कि इस मामले पर उनकी क्या कुछ आप कह सकते हैं एक्शन देखने के लिए मिलता है, जैसे कि हम आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि यह पूरा मामला क्या है। और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर साझा करिएगा। धन्यवाद।